हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का Adhiraj Classes के यूट्यूब चैनल पर। और गाइस अभी जो आपका टॉपिक चल रहा है evs में वो है आपका इंडियन रिवर। इस टॉपिक के ऊपर ये हमारा सेकंड पार्ट है। इससे पहले हम एक पार्ट डिस्कस कर चुके हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप इसे वहाँ से भी देख सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। इस वीडियो में टोटल टेन क्वेश्चंस रहेंगे और टेन के टेन क्वेश्चन आपके एनसीईआरटी के ऊपर बेस्ड हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे पूछते हैं, सूरत निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे बसा है? Surat is situated on the bank of which of the following river? Option है आपके गोमती नदी, सरयू नदी, ताप्ती नदी, यमुना नदी। तो देखिए यमुना नदी तो हो नहीं सकता क्योंकि यमुना नदी के किनारे आपका बसा है एक तो दिल्ली और आगरा। ठीक है, गोमती नदी के किनारे कौन सा शहर बसा है? आपको पता होगा लखनऊ। सरयू नदी के किनारे अयोध्या। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है, एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है क्योंकि अयोध्या में ही आपका राम मंदिर बन रहा है। तो इस तरह के जो करंट क्वेश्चंस होते हैं वो ज़्यादा पूछे जाते हैं। सूरत आपको पता चल गया होगा कौन सी नदी के किनारे बसा है, यह है आपका ताप्ती नदी के किनारे ये बसा हुआ है। ठीक है, तो चलिए आगे चलते हैं। आपको इस तरह की चीज़ें ज़रूर याद रखनी है। आप यहाँ पे इस पिक्चर में देख सकते हैं, यहाँ से आपकी ताप्ती नदी आती है और यहाँ पर आपका सूरत शहर बसा हुआ है। ठीक है, इसके साथ साथ मैंने कुछ और इम्पॉर्टेंट जो शहर हैं या नगर हैं नदियों के किनारे बसे हैं वो मैंने आपको एक पूरी लिस्ट यहाँ पे दे दी है। आप या तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसे बाद में अपने नोट्स में भी ज़रूर ऐड कर देना। ठीक है, चलिए अब हम चलते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन आपसे पूछते हैं, सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां हैं। The river forming the Sundarban delta. अब देखिए इस क्वेश्चन को कई बार घुमा फिरा के आपसे पूछेगा। कैसे पूछ सकता है? वो पूछ सकता है कि विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सी दो नदियां बनाती हैं, क्योंकि सुंदरवन डेल्टा ही विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। और मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया भी था डेल्टा क्या होता है। जब भी नदियां पहाड़ों से आती हैं तो अपने साथ बहुत सारी मिट्टी बहाकर लेकर आती हैं और जब ये प्लेन में आती हैं तो इनकी स्पीड कम हो जाती है। और समुद्र में मिलने से पहले, समुद्र का पानी आपको पता है खारा होता है, और जो नदियां लेके आती हैं वो नमकीन पानी लेके आती हैं, मीठा पानी लेके आती हैं। तो जब ये मिलती हैं तो एक गाद सी जमा हो जाती है, एक त्रिभुजाकार आकृति बनती है, इसी को हम कहते हैं डेल्टा। ठीक है, तो कौन सी दो नदियां विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा बनाती हैं? वो है आपकी गंगा और ब्रह्मपुत्र। ठीक है, और ये कहाँ पे बनता है? आपके बांग्लादेश में। इस पिक्चर को दोबारा देख लीजिए। गंगा नदी जब बांग्लादेश में आती है तब इसे हम कहते हैं पद्मा और ब्रह्मपुत्र को हम कहते हैं जमुना।
ठीक है, ये मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था। और इन दोनों का जब मिलन होता है तो इसको हम कहते हैं मेघना, ठीक है, बांग्लादेश में। और यही बनाती हैं आपकी विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन डेल्टा। ठीक है, चलिए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन आपसे पूछते हैं, भारत का सबसे लंबा बांध हीराकुंड बांध किस नदी पर स्थित है? तो देखिए जो हीराकुंड बांध है वो भारत का सबसे लंबा बांध है लंबाई में। अगर वो पूछे सबसे ऊंचा बांध तो वो है आपका टिहरी बांध। तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछता है हीराकुंड बांध किस नदी पर स्थित है? ऑप्शन है आपके महानदी, नर्मदा, गंगा या फिर गोदावरी। तो हीराकुंड बांध बनाया गया है आपका महानदी पर और ये उड़ीसा में स्थित है। ठीक है, इसके साथ साथ यहाँ पे नाम दिया है नर्मदा। तो नर्मदा नदी पर कौन सा बांध बनाया गया है? ये है आपका सरदार सरोवर बांध। ठीक है, ये मैं क्यों कह रहा हूँ इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहीं पर नर्मदा नदी पर ही आपकी कौन सी मूर्ति बनी है? यह है आपकी सरदार पटेल की स्टैचू ऑफ यूनिटी 182 मीटर। इसको जरूर याद रखना क्योंकि जो करंट जो क्वेश्चंस होते हैं ना ये ज़्यादा पूछे जाते हैं। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे हीराकुंड बांध। चलिए फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत का प्रसिद्ध बांध भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर स्थित है? ऑप्शन है आपके महानदी, नर्मदा, गंगा या फिर सतलज। तो भाखड़ा नांगल बांध ये बनाया गया है आपका सतलुज नदी पर। ठीक है, जो बांध के क्वेश्चन होते हैं ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, नदियों से रिलेटेड हैं ये, तो आप इनकी भी ज़रूर प्रैक्टिस कर लीजिए। और भाखड़ा नांगल हो गया, टिहरी बांध हो गया, हीराकुंड बांध, ये ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो इसी की मैं प्रैक्टिस आपको ज़्यादा करा रहा हूँ। तो चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन आपसे पूछते हैं कैन, बेतवा और चंबल। कैन, बेतवा और चंबल किस नदी की सहायक नदियां हैं? यानी कि ये सभी तीनों सहायक नदियां हैं, ये किसकी सहायक नदी हैं? ऑप्शन है आपके यमुना, गंगा, नर्मदा या फिर कृष्णा। तो गाइज देखिए आप याद रखना ये तीनों जो नदियां हैं ये यमुना नदी की सहायक नदियां हैं और इसको याद रखने का तरीका है के बी सी, कैन, बेतवा, चंबल। ठीक है, दोबारा ध्यान से सुनिए, कैन, बेतवा, चंबल किसकी सहायक नदियां हैं? यमुना की। ठीक है, याद रहेगा आपको। आप इसे यहाँ पे मैप में भी देख सकते हैं, जो आपकी चंबल, बेतवा और कैन ये तीनों मिलती हैं आपकी यमुना नदी में। और इसी के किनारे पर, यमुना नदी के किनारे पर कौन सा शहर बसा है? आपका दिल्ली शहर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम अपने सिक्स्थ क्वेश्चन पे। सिक्स्थ क्वेश्चन आपसे पूछता है निम्न में से कौन सा शहर गंगा नदी के तट पर स्थित नहीं है? ऑप्शन है आपके कानपुर, वाराणसी, दिल्ली, पटना। तो देखिए जो कानपुर, वाराणसी, पटना ये गंगा नदी के किनारे पर स्थित हैं, नहीं है तो कौन सा? दिल्ली। दिल्ली जो है यमुना नदी के तट पर स्थित है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम अपने सेवंथ क्वेश्चन पर।
सेवंथ क्वेश्चन आपसे पूछता है, भारत का सबसे ऊंचा बांध टिहरी बांध किस नदी पर स्थित है? तो ऑप्शन है आपके भागीरथी, अलकनंदा, गंगा या फिर सतलुज। तो देखिए टिहरी बांध जो है भारत का सबसे ऊंचा बांध है, पहले नंबर पर जो सबसे ऊंचा बांध है टिहरी बांध। दूसरा है आपका भाखड़ा नांगल बांध, दूसरा सबसे ऊंचा बांध है। तो ये किस नदी पर बना है आपको ये बताना है टिहरी बांध। तो यह है आपका उत्तराखंड में भागीरथी जो नदी पर बांध बना है उसे हम कहते हैं टिहरी बांध। ठीक है, आपने नाम भी इसका सुना होगा। चलिए चलते हैं हम अपने एट्थ क्वेश्चन पे। एट्थ क्वेश्चन आपसे पूछते हैं, निम्न में से कौन सी सिंधु नदी की सहायक नदी है? Which of the following is a tributary of the river Indus? Option है आपके झेलम रावी, चिनाब व्यास, सतलुज या फिर ये सभी। तो देखिए सिंधु नदी की जो सहायक नदी है वो है आपकी झेलम, रावी, चिनाब, व्यास, सतलुज। ये पांच नदियां हैं और इसी से बनता है आपका पंजाब। अगर आपसे पूछा जाए कि पंजाब की पांच प्रमुख नदियां कौन सी हैं तो वो हैं आपकी झेलम, रावी, चिनाब, व्यास, सतलुज। ठीक है, यहाँ पे एक चीज और मैं आपको बता दूं, सिंधु नदी, यहाँ पे आपका एक बहुत बड़ा समझौता मुझे याद आता है, 1960 में भारत और पाकिस्तान के बीच एक समझौता हुआ था जो सिंधु नदी के जल को लेके हुआ था। आपको पता है कि भाई उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत पाकिस्तान का बंटवारा हो गया, तो जो सिंधु नदी ये जाती है आपकी पाकिस्तान में, तो इनके बीच में विवाद था कि इसको जो पानी है वो कैसे कैसे खर्च किया जाएगा। ठीक है, क्योंकि ये जो है एक इंटरनेशनल रिवर हो गई थी, क्योंकि ये कई देशों के मध्य बहती है। तो उसके मुताबिक जो है 80% पाकिस्तान इस्तेमाल करेगा और 20% आपका इंडिया इस्तेमाल करेगा। ठीक है, और पांचों नदियों के मैंने नाम आपको बता दिया, झेलम, रावी, चिनाब, ब्यास और सतलुज। ये पंजाब की पांचों प्रमुख नदियां हैं और ये सिंधु की भी सहायक नदियां हैं। ठीक है, आप इसे यहाँ पे मैप पे भी देख लीजिए। सिंधु नदी का जो उद्गम होता है वो मानसरोवर के निकट से, जो तिब्बत से होता है, उसके बाद ये कुछ इस तरीके से होते हुए हमारे जम्मू कश्मीर से पाकिस्तान में जाती है और पूरे पाकिस्तान को जो जल है इसी नदी से मिलता है लगभग। ठीक है, चलिए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, नाइन्थ क्वेश्चन पे आ गए हम। ये आपसे पूछते हैं कौन सी नदी जो एक भ्रंश घाटी से होकर बहती है, which river flows through a rift valley. तो देखिए भ्रंश घाटी को पहले समझ लीजिए। जब भी आपको पता होगा धरती के नीचे बहुत सारी टेक्टोनिक प्लेट्स हैं, ठीक है, और ये जब भी ऊपर नीचे होती हैं तो कुछ इस तरह की आकृतियां बनती हैं। ठीक है, यानी कि दो आकृति जो हैं पहाड़ बन गए दोनों तरफ और एक तरफ जो है कुछ नीचा रह जाता है, तो इसी को हम कहते हैं भ्रंश घाटी। तो कौन सी ऐसी नदी है जो घाटी में से बहती है, वो आपको नाम बताने हैं। तो ऑप्शन है आपके नर्मदा, गोदावरी, कृष्णा या फिर इनमें से कोई नहीं।
तो देखिए इसके जो आंसर है उसको बताने के लिए पहले मैं आपको एक पिक्चर दिखा देता हूँ। ये आपको दिखाई दे रही है यहाँ पे भ्रंश घाटी, ठीक है। यहाँ पे जो आप पिक्चर देख रहे हैं, नदी यहाँ पे बह रही है और ये जो बीच में ये इसके दोनों तरफ हैं, ये आपकी भ्रंश घाटी को बनाती हैं। तो यहाँ पर आपको कुछ नदियों का नाम रखना है याद, जैसे कि नर्मदा और ताप्ती, ठीक है। ये दोनों ही भ्रंश घाटी से बहती हैं और ये पश्चिम की तरफ बहती हैं। देखिए यहाँ पे इस मैप में देखिए, ये दोनों ही पश्चिम की तरफ बहती हैं और ये डेल्टा भी नहीं बनाती हैं, आपको ये भी याद रखना है, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन जो है आपका टेंथ क्वेश्चन। टेंथ क्वेश्चन आपसे पूछता है, बिहार का शोक कही जाने वाली नदी कौन सी है? Which is the river that goes to the morning of Bihar. देखिए शोक जो होता है एक नेगेटिव वर्ड है, यानी कि ये कुछ गलत करती है नदी, क्योंकि ये बिहार में बहुत सारी बाढ़ लेकर आती है, इसीलिए इसको कहा जाता है बिहार का शोक। तो आपको बताना है कौन सी वो नदी है। ऑप्शन है आपके सोन नदी, कोसी नदी, गंगा नदी या फिर दामोदर नदी। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका बी ऑप्शन, कोसी नदी। ये बिहार का शोक कही जाती है। और हाँ, दामोदर नदी ये कही जाती है बंगाल का शोक, क्योंकि ये नदी बंगाल में बाढ़ लेकर आती है, ठीक है। तो गाइज ये थे आपके टोटल टेन क्वेश्चंस और आई थिंक सभी को अच्छे से समझ में आए, आए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और जो भी चैनल पे न्यू है प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much guys.